नमस्कार मित्रों मित्रों आज के वीडियो में हम नासदीय सूक्त के चौथे श्लोक के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को आरंभ करते हैं।
युवा कुहिशचीनां युवा कुसुमतीनाम् भूयावाजदावना।
तो मित्रों, नासदीय सूक्त का चौथा श्लोक कहता है, कामस्तदग्रे समवर्तताधि मनसो रेतः प्रथमं यदासीत, सतो बंधुम असति निरविंदन हृदय प्रतिश्या कवियो मनीषा। तो इस श्लोक में बहुत सी संधियों का उपयोग किया गया है। अब हम यदि इन संधियों को तोड़ देते हैं तो ये श्लोक बन जाता है, कामः तत् अग्रे सम अवर्तताधि मनसो रेतः प्रथमं यत आसीत। फिर सतो बंधुम असति निर अविंदन हृदय प्रतिश्या कवयो मनीषा। तो अब हम चलिए इसके अर्थ को समझते हैं कि यहाँ पर वास्तव में कहा क्या गया है। तो कहा जाता है कामः तत् अग्रे सम अवर्तताधि, अर्थात कामना तब आगे उत्पन्न हुई। फिर बोला जाता है मनसो रेतः, अर्थात मन में वीर्य, जैसे रेतः जो होता है वो वास्तव में वीर्य होता है, या आप कह सकते हैं कि बीज। प्रथमम यत आसीत, अर्थात सबसे पहले जो हुआ। फिर बोला जाता है सतो बंधुम असति निरविंदन, अर्थात सतो यानी सत और असति हो गया असत, तो सत और असत। फिर है बंधुम, अर्थात भाई या साथ में जुड़े हुए बंधु, तो सत और असत दोनों भाई निरविंदन, अर्थात निर जो हो गया, हो गया बाहर निकलना जो होता है ना, जैसे निर्वाण कहते हैं कि क्या कि आपकी जो इस शरीर से बाहर निकल के मुक्ति हो गई, तो वो मुक्ति होना। और जो विंदन है, अविंदन है यहाँ पे, अविंदन जो होता है वो वास्तव में होता है कि प्रकट होना या व्यक्त होना या किसी का आ जाना, इस प्रकार से। तो सत और असत दोनों भाई साथ में आए या साथ में उत्पन्न हुए, साथ में प्रकट हुए, साथ में व्यक्त हुए, ये दोनों ही वास्तव में भाई हैं जो कि प्रकट हुए। फिर आगे है हृदय, हृदय अर्थात हृदय में, प्रतिश्या यानी जो प्रकट हुआ या प्राप्त हुआ प्राप्त हुआ कह सकते हैं, ग्रास्पिंग कहते हैं ना कि समझ लिया, प्राप्त कर लिया। वैसे कवियो मनीषा जो होते हैं, कवियो अर्थात कवि से संबंधित हो गया, कवि में कवि का, कवि के लिए, मनीषा अर्थात जिसका जिसका जो मनीष है, यानी जिसका जो मन है वो बुद्धिपूर्ण है, जो बहुत ज्ञानी है, तो कवियो मनीषा अर्थात जो ऋषि होते हैं उनको बताया जा रहा है। तो यदि हम इस सबको जोड़ लेते हैं तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि तब आगे उसमें उत्पन्न हुआ काम, यानी कामना की भावना उसमें उत्पन्न हुई, और वही भावना जो है वो वास्तव में रेतस थी, अर्थात वही भावना सर्वप्रथम थी, सर्वप्रथम यानी बीज थी, रेतस यानी बीज या जो आपका वीर्य होता है, तो वही जो कामना थी वो ही वास्तव में बीज थी जो कि मन के भीतर उत्पन्न हुई। और फिर बोला गया है कि तब सत और असत दोनों प्रकट हुए और इनको हृदय में समझा ऋषियों ने। तो जो अर्थ हो गया उस प्रकार से यदि आप फिर से एक बार इसको पूरा अच्छे से समझें तो वही है कि सबसे पहले जो बीज उत्पन्न हुआ, जो कि जो बीज था, जो कि कुछ भी आ, कुछ भी जो बीज है उत्पन्न होने वाला, वो वो है जो कि एक कामना है आपके भीतर, जो इस संसार को अनुभव करने की कामना जो हो गई या अस्तित्व की कामना हो गई, तो वो जो कामना है वो वास्तव में उत्पन्न हुई, वही वास्तव में बीज है जो कि इस पूरी प्रक्रिया का आरंभ है। तो अब आप समझ सकते हैं इसको कि जैसे हमारे ग्रंथों में भी यही बोला जाता है कि ब्रह्म जो है वो ब्रह्म के भीतर एक कामना उत्पन्न हुई कि वो स्वयं को अनुभव करे, तभी उसने वास्तव में प्रकृति का निर्माण किया और तभी ये प्रकृति जो है वो धीरे धीरे प्रकट होती चली गई। तो अब हम अपने भीतर भी देख सकते हैं कि हमारे भीतर एक जिज्ञासा सदैव होती है कि हम और जानें, और जानें, और जानें, हम और आगे बढ़ें और और संसार को समझें और अच्छे समझें। तो जो अज्ञान वास्तव में आरंभ में था, वो अज्ञान जो था वो क्या था, यानी जैसे पिछले श्लोकों में बोला गया है कि वो जो है जो कि अनुभव करता है, जो कि वास्तव में ज्ञान ही है, वो ज्ञान अंधकार से घिरा हुआ था, अंधकार में था और अंधकार जो था वो भी अंधकार में ही घिरा हुआ था, अर्थात वो संपूर्ण अंधकार में था, यानी ज्ञान जो था वो भी अज्ञान में ही घिरा हुआ था। और तब जो है उसके भीतर एक अग्नि थी, जिसको कि मैंने आपको समझाया कि अग्नि वास्तव में भीतरी सत्य है, तो वो ज्ञान को प्राप्त करने वाला जो भीतरी सत्य है वो है, तो वो स्वयं को ही जानना चाहता था। तो ये नहीं, वही ब्रह्म का स्वरूप है, वो ही स्वयं को जानना चाहता था। तो ये जो कामना है वे बताई जा रही है, वो कामना वही है कि उसके भीतर ये कामना उत्पन्न हुई कि वो स्वयं को जाने, वो प्रकट हो, वो व्यक्त हो, और वो व्यक्त होकर के वो सबको जाने।
और हमारे भीतर भी वास्तव में यही एक भावना है जो कि सभी के भीतर रहती है कि वो और जाने और जाने। तो यही जो हमारे भीतर की ये कामना है कि हम और जाने, वही वास्तव में हमें बैक्टीरिया से बढ़ा बढ़ा के, बढ़ा बढ़ा के, बढ़ा बढ़ा के आज मनुष्यों तक लेकर आई है। और जहाँ पर कि बैक्टीरिया केवल अपने पास के जो वातावरण है उसको ही केवल समझ सकता था, वहीं पर मनुष्य वास्तव में ऐसा है जो कि कई प्रकाश वर्षों दूर जो चीज़ें हैं उनको भी समझ सकता है, उनको भी जान सकता है। और हमें क्या पता कि ज्ञान कहाँ तक है। यदि आप बैक्टीरिया के दृष्टिकोण से देखें तो बैक्टीरिया के लिए उसका जो उसका जो, उसके पास वाला जो पूरा पर्यावरण है वही वास्तव में बहुत सारा ज्ञान है। और हमारे लिए ये प्रकाश वर्ष, कई प्रकाश वर्षों तक की दूरी का जो घटनाक्रम है, जो भी कुछ है, वो हमारे लिए बहुत गहरा ज्ञान है। किंतु किसे पता है कि कितना दूर तक आगे ज्ञान और फैलता है। हम केवल एक स्तर पर यहाँ पर हैं, इस इस स्तर तक का ज्ञान हम अपने पास में रखते हैं। इस ज्ञान को आगे कितना और आगे बढ़ाना है ये तो कोई जानता ही नहीं है। वास्तव में कहाँ तक हो इस सृष्टि का कोई अंत ही नहीं है, ये तो अनंत है। तो प्रकट करने की जो प्रक्रिया है वो भी अनंत है, कहाँ तक चलती जाएगी किसे पता, बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी। तो ये केवल परिप्रेक्ष्य वाली बात होती है कि आप एक सीमा तक अभी जानते हैं, परंतु उसके आगे और कितना और आप जानेंगे वो और बढ़ता चला जाएगा। तो ये जो भावना हमारे भीतर है, ये कामना हमारे भीतर कि हम और जानें, हम ज्ञान में और वृद्धि करें, यही जो कामना है इसी के द्वारा वास्तव में संसार जो है आगे प्रकट होता चला गया। जितना जितना हम जानते चले गए उतना उतना व्यक्त होता चला गया, जितना जितना हम जानते चले गए उतना उतना व्यक्त होता चला गया। और ऐसे ही ये जो पूरी सृष्टि है ये और फैलती जा रही है और ये अनंत है, इसका कोई अंत नहीं है। ये जितना आप ज्ञान और जानते जाएंगे उतनी ही और प्रकट होती चली जाएगी। इस बारे में यहाँ पे कहा जा रहा है। और यही जो ज्ञान को जानने की एक इच्छा है, ये न केवल इस भौतिक संसार तक सीमित है, किंतु हमारी मनोभावना तक भी, भी जाता है कि हम स्वयं के बारे में और जानते चले जाएं। जितना जितना हम संसार के बारे में आगे जानते जाते हैं, हम स्वयं के बारे में भी उतनी गहराई तक अंदर और जा सकते हैं कि हम वास्तव में क्या हैं, हमारा स्वरूप क्या है, क्यों हम कुछ अनुभव करते हैं, क्यों हमारे अंदर कुछ अनुभव करने की भावना होती है। और यदि आप उस रूप से देखें तो ये जो भी बाहर जो व्यक्त हो रहा है वो वास्तव में हमारे भीतर ही व्यक्त हो रहा है। तो जितना जितना दूर का हम ज्ञान और रखते हैं उतना उतना गहराई से हम अपने भीतर भी जानते चले जाते हैं। और ये जो ज्ञान है ये हमारी जो जो हमारी प्रतिक्रिया होती है किसी भी घटना के प्रति उसको भी निर्धारित करती है, क्योंकि जिस प्रकार से हम बाहरी संसार को समझते हैं उसी प्रकार से हम फिर किसी घटना के प्रति अपनी समझ को भी रखते हैं। एक समय पर हम ये सोचते थे कि पृथ्वी जो है वो इस पूरे ब्रह्मांड का केंद्र है, किंतु बाद में हमने जाना कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र नहीं है। और इस जानकारी के द्वारा जो हमारा बर्ताव इस संसार के प्रति हुआ उसमें परिवर्तन आया, हम संसार को और अच्छे से समझने लगे और उसी रूप से हम स्वयं को भी और अच्छे से समझने लगे कि हमारा वास्तव में इस संसार में स्थान क्या है।
तो इस प्रकार से हम वास्तव में बाहरी ज्ञान को भी जानते हैं और भीतरी ज्ञान को भी जानते हैं। कुछ समय तक हम जो है वो यही सोचते थे कि ये जो सबसे कम जानने वाला है वो केवल एक स्तर तक ही सोचेगा कि मैं हूँ, किंतु जो ज़्यादा जानने वाला होता है वो जानता है कि न केवल मैं हूँ बल्कि और भी हैं और हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इस प्रकार की ही जो ये वृद्धि है ज्ञान में, न केवल बाहरी वृद्धि किंतु आंतरिक वृद्धि भी, वो ही है जो कि इस संसार को आगे बढ़ा रही है। अब उसके आगे वो फिर ये बोलते हैं कि जो जो अस्तित्व है और अनस्तित्व है वो दोनों ही वास्तव में बंधु हैं, यहाँ पे इस प्रकार से बोला गया है। तो इसको भी आप इस प्रकार से समझिए कि देखिए अस्तित्व जो है हम उसको वास्तव में ऐसे मान के चलते हैं कि ये तो है ही, किंतु वास्तव में ऐसा अनिवार्य नहीं है। यानी कुछ वास्तव में हो ऐसा अनिवार्य नहीं है, ऐसा भी तो हो सकता है कि कुछ ना हो, किंतु यदि कुछ नहीं है तो उस स्थिति में कुछ होना भी चाहिए, और यदि कुछ है तो वो है। अर्थात न होना ही वास्तव में होने को, यानी होने ना होने से ही वास्तव में होना भी जो है वो आ, बताया जा सकता है। अर्थात न होने से आप होने को सिद्ध कर सकते हैं। तो न होना वास्तव में अपने आप में कुछ होता नहीं है, होना ही होता है, और होने का ना होना वास्तव में अव्यक्त में चले जाना होता है, वो फिर से होना हो जाएगा। अर्थात होना और ना होना ऐसे कोई दो अलग भाग नहीं है, वो केवल एक ही भाग है, जिससे कि आप ये भी समझ सकते हैं कि जो भी चीज़ हम नहीं जानते हैं इस समय इस समय पर वो वास्तव में नहीं है, किंतु वो कभी ना कभी प्रकट होगा। समझ रहे हैं आप इस बात को? ये बहुत ही घुमावदार बात है वास्तव में, किंतु यही ये वास्तव में दिखाता है आपको कि किस प्रकार से ये जो होना है ये वास्तव में इसका कोई अंत नहीं है। क्योंकि जैसा कि मैंने फिर से कहा, मैं इसको फिर से कहूँगा आपको कि यदि कुछ नहीं है, इससे अर्थ यही होता है कि होना होता है, यानी जब होगा कुछ तो वो तो होगा ही, जो है वो तो होगा ही, अस्तित्व जो है वो तो है ही। यदि अनस्तित्व है तो अनस्तित्व तभी होगा जब अस्तित्व नहीं है, अर्थात अस्तित्व तब भी था, केवल वो उस वो जो है वो अप्रकट हो गया, वो अनमैनिफेस्ट हो गया, वो अव्यक्त हो गया। तो इसका कहने का तात्पर्य यहाँ पे यह है कि वास्तव में होना ही है, न होना करके कुछ होता नहीं है, और ज्ञान के द्वारा जो नहीं है वो वास्तव में हो जाता है।
तो इस प्रकार से होना जो है वो ही है, न होना वास्तव में कुछ है ही नहीं। तो इसी को जो है वास्तव में ऋषियों ने समझा है कि होना तो है ही, कुछ ना कुछ तो है, होगा ही, ऐसा नहीं है कि कुछ ना हो। यही स्थिति हो सकती है, कुछ ना होने की स्थिति कभी हो ही नहीं सकती। केवल ऐसा हो सकता है कि जो नहीं होना है वो कुछ समय के लिए अव्यक्त हो जाए और फिर वो पुनः व्यक्त हो जाए। तो इसी को लेकर के जो है वास्तव में कहा गया है कि सृष्टि जो होती है वो जब प्रलय होती है तो अव्यक्त में चली जाती है, किंतु उस अव्यक्त से पुनः वो व्यक्त में लौट के आएगी। तो वो जो अव्यक्त वाली स्थिति है वो वही स्थिति है जबकि सब कुछ अंधकार से घिरा हुआ था और चारों ओर अंधेरा था और अंधेरे में ही अंधकार से ज्ञान जो है वो अंधकार से घिरा हुआ था, तो वो अव्यक्त में चला गया। किंतु वो जो अव्यक्त है वो पुनः प्रकट होता है और वो जो पुनः प्रकट होता है वही होने की प्रक्रिया है। तो इसलिए ना होने की जो स्थिति है वो वास्तव में केवल अव्यक्त की स्थिति है। तो ऐसा कभी हो नहीं सकता कि कुछ ना हो, हर समय पे कुछ ना कुछ होगा, केवल वो अव्यक्त में चला जाएगा। अर्थात जो उसको अनुभव कर रहा है वो उसको अनुभव नहीं करेगा तो वो अव्यक्त में चला गया, किंतु जैसे ही अनुभव करता पुनः जागेगा और फिर से जो है वो देखने आरंभ करेगा तो वो पुनः व्यक्त होने लगेगा और वो व्यक्त होता चला जाएगा। तो इस बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। ये बहुत ही गहरे यहाँ पे संदेश हैं और बहुत ही सुंदरता से उनको यहाँ पर भाषा द्वारा प्रकट किया गया है। तो वही बताया गया है कि ऋषियों के मन में ये जो विचार था वो प्रकट हुआ, उन्होंने इस बात को समझा कि होना तो होता ही है, वो केवल प्रकट होता है जब उसे कोई देखता है, तभी वास्तव में वो प्रकट होता है। और ये जो सृष्टि है इसका कोई अंत नहीं है, ज्ञान का वास्तव में कोई अंत नहीं है। यदि आप एक बैक्टीरिया को देखें तो बैक्टीरिया के लिए एक तालाब ही वास्तव में ब्रह्मांड जितना बड़ा है, तो उसको यदि उस तालाब के बारे में ज्ञान हो जाए तो वही उसके लिए बहुत है। हम जो है हम कई प्रकाश वर्षों दूरों तक की भी वस्तुओं का ज्ञान अपने पास में लेके आ गए हैं, किंतु यदि हम इसको पूरी अनंत से यदि इसकी तुलना करें तो ये भी हमारे लिए केवल एक तालाब भर ही है, ये भी हमारे लिए केवल एक तालाब भर ही है। तो ये जो कामना हमारे भीतर है कि हम और जाने और जाने और जाने, इस कामना के द्वारा ही वास्तव में जो ब्रह्मांड है ये और प्रकट होता जा रहा है, और प्रकट होता जा रहा है, और प्रकट होता जा रहा है। तो बस यही विचार यहाँ पे है। यहीं पे मैं इस श्लोक को समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ कि मैंने आपको ये जो विचार है ये समझा दिया होगा। आ, फिर अगले वीडियो में हम पांचवें श्लोक के ऊपर चर्चा करेंगे। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।